आज की खबरनामा की प्रायोजक हैं Shri Krishna group of institutions Ahmednagar Sitapur. सह प्रायोजक JS institute of pharmacy Para Sarai Dhondi Sitapur. Study well public school Sitapur. Maa Kamla Devi group of institutions Sitapur.
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye India और मैं हूँ पंकज सिंह गौर।
और मैं सत्या सिंह।
सीतापुर की सुर्खियों वाले खबरनामे का आगाज दिन भर की बड़ी खबरों के साथ। निर्जल व्रत रखकर महिलाओं ने निभाई करवा चौथ की रस्में, चाँद देखकर तोड़ा व्रत। एमएलसी चुनाव की अधिसूचना जारी, धारा 144 लागू। एक बार फिर तेंदुए ने हमला कर मवेशी को बनाया शिकार। चोरों पर गिरी कार्रवाई की बिजली, छह गिरफ्तार। राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन करेगा किसान बिल के विरोध में देशव्यापी चक्का जाम। एक बार फिर सनातन संस्कृति की रस्मों को निभाते हुए महिलाओं ने निर्जल व्रत रखकर पति की लंबी उम्र की कामना की। इस दौरान सभी महिलाओं ने व्रत रखते हुए सुबह से ही करवा चौथ की पूजा की तैयारियाँ शुरू कर दी और शाम को अपने चाँद का दीदार कर व्रत खोला। पतियों ने भी इस बीच पूजा की तैयारियों में हाथ बटाया और अपने-अपने तरीकों से पत्नी के प्रति अपने प्रेम का इजहार किया।
खैराबाद इलाके के घरों में करवा चौथ को पुरानी परंपरा देखने को मिली। खैराबाद इलाके के घरों में करवा चौथ की पुरानी परंपरा देखने को मिली। कई घरों में दीवार पर करवा रखकर पुरातन परंपरा को आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया।
स्वच्छता के साथ मास्क व सैनिटाइजर के प्रयोग के सकारात्मक परिणाम दिखने लगे हैं। कई दिनों से नए मरीजों का आंकड़ा 10 से 15 के बीच ही चल रहा है। बुधवार को जिले में 10 नए कोरोना मरीजों की पहचान की गई। शहर के लोहारबाग और थामसेनगंज में एक-एक मरीज मिला है। कसमंडा में 3, बिस्वा के मल्लापुर व महमूदाबाद के बेहटी में 2-2 और हरगांव के दीपपुर में एक मरीज मिला है। अब जिले में 4288 कोरोना केस हो गए हैं।
शहर के विशंभर कॉलेज में आयोजित भाजपा का प्रशिक्षण कार्यक्रम बुधवार को संपन्न हो गया। अंतिम सत्र भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष अजय गुप्ता ने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि भाजपा सबका साथ सबका विकास की अवधारणा को लेकर आगे बढ़ रही है। इसी का नतीजा है कि कारवां दिन ब दिन विस्तृत होता जा रहा है। संचालन नगर महामंत्री अनीत मिश्रा ने किया। प्रकाश सिंह, रामबाबू श्रीवास्तव, जया सिंह, संदीप अवस्थी, पंकज अवस्थी, मनीष पांडे, विनोद त्रिपाठी, प्रियंका वर्मा, बीना मिश्रा, सीमा वाजपेयी, छाया गुप्ता, राकेश गुप्ता, पिंकू, रमेश चंद्र त्रिवेदी, आशुतोष दीक्षित, अनुराग दीक्षित, शिवा गोस्वामी, अशोक राठौर, महेंद्र बंगाली, पंकज यादव आदि मौजूद थे।
वन विभाग के साथ ही डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की टीम भी सदना क्षेत्र को तेंदुए से निजात दिलाने में अभी तक अक्षम साबित हो रही है। तेंदुए ने इलाके के बरामपुर खेवटा में मंगलवार रात हमला करके रामसेवक की पड़िया को घायल कर दिया। घटना से इलाके में दहशत है। वन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि यह हमला लकड़बग्घा या भेड़िए ने किया है, इसकी जांच की जा रही है।
राष्ट्रवादी युवा अधिकार मंच की सीतापुर कार्यकारिणी का गठन कर दिया गया है। राष्ट्रीय अध्यक्ष शशांक शेखर सिंह पुष्कर के निर्देश पर एसके तूफानी को जिला अध्यक्ष मनोनीत किया गया है। अजय सिंह, राजेश खन्ना, देवेंद्र सिंह, बीके सिंह व पवन कुमार सिंह, किशोर कुमार गुप्ता, अंकित वर्मा व सूरज कुमार वर्मा को संगठन में स्थान दिया गया है।
एमएलसी चुनाव को लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने बताया कि खंड निर्वाचन क्षेत्र एवं लखनऊ खंड स्नातक निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचन कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि निर्वाचन की अधिसूचना 5 नवंबर को जारी की जाएगी। 12 नवंबर तक नामांकन है। इसके अगले दिन नामांकन पत्रों की जांच होगी। 17 नवंबर तक नामांकन वापस लिया जा सकेगा। पहली दिसंबर को मतदान और तीन को मतगणना होगी। जिलाधिकारी ने बताया कि जनपद में आचार संहिता 2 नवंबर से लागू हो गई है।
कोतवाली मोहली इलाके में फैसला कराने गए प्रधान पति को दबंगों द्वारा जान से मार देने की धमकी देने का मामला सामने आया है। पीड़ित ने कोतवाल अमर मणि त्रिपाठी से न्याय की गुहार लगाई है। दरअसल मामला कोतवाली इलाके के गांव बद्दापुर का है, जहां बीते मंगलवार प्रधान महेश्वरी सिंह के पति सोनपाल सिंह गांव के ही नन्हे सिंह के खेतों की मेड़ का फैसला कराने गए थे। वहीं पीछे से नन्हे का भाई अजय पाल सिंह पुत्र चंद्रिका सिंह मौके पर पहुंच गया। आरोप है इस दौरान अजय पाल सिंह ने वहां मौजूद लोगों को भद्दी और जाति सूचक गालियां दी, तो वहीं उसके बेटों मोनू सिंह, श्यामू सिंह और रानू सिंह ने तो दबंगई की सीमा ही लांघ दी और प्रधान व मौजूद लोगों पर लाइसेंसी बंदूक तानते हुए जान से मारने की धमकी देने लगा।
इतना ही नहीं, कुछ देर बाद आरोपी द्वारा प्रधानपति को फोन पर भी जान से मारने की धमकी दी गई। इस बाबत पीड़ित ने कोतवाली में तहरीर दे दी है। मामले में कोतवाल अमर मणि त्रिपाठी ने बताया कि मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है, जांच करने के बाद आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।
अन्नपूर्णा सेवा संस्थान ने स्वर्गीय आशा शंभू छात्र अलंकरण समारोह के तहत बुधवार को 55 बच्चों को सम्मानित किया। एआरटीओ प्रवर्तन डॉक्टर उदित नारायण ने षष्ठी शुक्ला, संदेश सिंह, लच्छा श्रीवास्तव, अनन्य शुक्ला, कुशाग्र सक्सेना, अखिल तिवारी, कुणाल वाजपेयी, अर्णव श्रीवास्तव, पलक कुकरेजा, समृद्धि मिश्रा, ब्रजेश कुमार, पीयूष शुक्ला, प्रत्यूष शुक्ला, अश्विनी गुप्ता, सूर्यांश पांडे, एसनी गुप्ता, अली इखलाक खान, मेघना कृष्णा, वैभव शुक्ला, आस्था शुक्ला, वैभव मिश्रा, वैभव शुक्ला, कीर्तिपुरी, हुजैफा अंसारी, नव्या नवीन, अंकिता सिंह, जिगिसा सैगल, नयन सक्सेना, रिया सिंह, रिया गुप्ता, पिंकी मौर्य, काजल वर्मा, विप्रांश गुप्ता, प्रियांशी शर्मा, आशीष वर्मा, अभय मिश्रा, निशा वर्मा को स्मृति चिन्ह व प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। वैभव शुक्ला को सर्वाधिक अंक प्राप्त करने हेतु विशेष सम्मान दिया गया। संस्थान के अध्यक्ष अनिल द्विवेदी ने अतिथियों का आभार व्यक्त किया।
बाढ़ व कटान का दंश झेल चुके गांजर वासियों के लिए त्योहारों का रंग फीका है। लहरपुर, महमूदाबाद व बिस्वा तहसील की बड़ी आबादी संकट से गुजर रही है। सड़कों के किनारे फूस व पॉलीथीन के घरौंदों में गुजर बसर कर रही आबादी आर्थिक संकट से जूझ रही है। मजदूरों को काम नहीं मिल रहा है, सरकार भी किसी तरह की मदद नहीं दे रही है।
मछेटा क्षेत्र के ग्राम पंचायत हरपालपुर में वर्ल्ड विजन संस्था द्वारा निर्मित आंगनवाड़ी केंद्र का उद्घाटन ग्राम प्रधान दिग्विजय यादव व बाल विकास परियोजना अधिकारी सबीना ने किया। बता दें, संस्था ने लगभग 14 लाख की लागत से आंगनबाड़ी केंद्र बनवाया है, जिसका उद्घाटन आज जिला अधिकारी के कर कमलों से होना था, लेकिन वह नहीं पहुंच पाए।
नैमिषारण्य में जगदाचार्य ब्रह्मलीन स्वामी नारदानंद सरस्वती की सैंतीसवीं पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि समारोह का आयोजन गुरुवार को होगा। स्वामी विद्या चैतन्य महाराज ने बताया कि इस श्रद्धांजलि समारोह में देश भर से आने वाले साधु संतों का सम्मान किया जाएगा।
वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए eye India.
एग्रीकल्चर बिल और बढ़ी बिजली दरों के विरोध में सेवा में राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन गुरुवार को देशव्यापी चक्का जाम करेगा। सीतापुर अध्यक्ष हाजी रिजवान ने बताया कि वह कार्यकर्ताओं के साथ लाल बाग चौराहा जाम करेंगे। इसकी जानकारी प्रशासन को दे दी गई है।
इमलिया सुल्तानपुर पुलिस ने यातायात माह के चौथे दिन उदयपुर पब्लिक इंटर कॉलेज में जागरूकता गोष्ठी का आयोजन किया। थाना प्रभारी विनय कुमार सिंह ने छात्र छात्राओं को यातायात नियमों का पाठ पढ़ाया। उन्होंने कहा कि मोटरसाइकिल चलाते समय हेलमेट अवश्य पहने और कार चलाते समय सीट बेल्ट जरूर लगाएं। उन्होंने महिला हेल्प डेस्क की भी जानकारी दी। इस मौके पर नदीम, जयवीर, मीनाक्षी, रविंद्र कुमार वर्मा, राहुल कुमार आदि मौजूद थे।
भाजपा संगठन द्वारा पंचायत चुनाव को लेकर बेहटा में मंडल अध्यक्ष सलील श्रीवास्तव के आवास पर बैठक का आयोजन किया। इसमें वक्ताओं ने कार्यकर्ताओं से चुनाव में जुट जाने का आह्वान किया। पंचायत चुनाव विधानसभा लहरपुर संयोजक भानु प्रकाश वर्मा, पिछड़ा मोर्चा जिला उपाध्यक्ष हरीश पटेल, मंडल अध्यक्ष सलील श्रीवास्तव के साथ सभी बूथ अध्यक्षों और पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ अहम बैठक की गई।
जिसमें पार्टी कार्यकर्ताओं एवं बूथ अध्यक्षों को पंचायती चुनाव में बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी तथा पार्टी प्रत्याशियों को हर संभव जीत दिलाने की अपील के साथ महामंत्री पंकज मिश्रा, संतोष शुक्ला, दिनेश शुक्ला आदि भी मौजूद रहे।
रोटरी क्लब ने आर्यकन्या इंटर कॉलेज में आयोजित कार्यशाला के दूसरे दिन बालिकाओं को आत्मनिर्भरता का पाठ पढ़ाया। ताइक्वांडो प्रशिक्षक मुकेश पाल ने बालिकाओं को प्रशिक्षण दिया। आयोजन में एसडीएम सदर अमित भट्ट, गोपाल अग्रवाल, डॉक्टर प्रवीण गुप्ता, वर्षा अग्रवाल, ज्ञानवती दीक्षित आदि मौजूद थीं।
दीपावली पर्व पर निर्बाध बिजली देने के लिए विभाग ने कमर कस ली है। अधीक्षण अभियंता सीपी यादव ने बताया कि दिवाली से पहले सभी केंद्रों का मेंटेनेंस किया जाएगा। श्री यादव ने बताया कि 6 नवंबर को दोपहर 12 से 2 बजे तक मिश्रिख, 7 को हुसैनगंज, 8 को नेरी, 9 को हुसैनगंज ग्रामीण, 10 को सिधौली और 11 को लहरपुर उपकेंद्र पर दोपहर 12 से 2 बजे के बीच मरम्मत कार्य किया जाएगा। ऐसे में इन क्षेत्रों से जुड़े इलाकों में बिजली आपूर्ति बाधित रहेगी।
नगर पालिका की उपेक्षा से परेशान प्रेमनगर वार्ड के सभासद धीरज पांडे ने दो प्राइवेट सफाई कर्मी रख लिए हैं। दोनों सफाई कर्मियों की तनख्वाह सर्व समाज संगठन वहन कर रहा है। बता दें, नगर पालिका ने कुछ दिनों पूर्व कई ठेका सफाई कर्मचारियों को हटा दिया था। ऐसे में सफाई कर्मचारियों की संख्या कम हो गई थी।
नैमिषारण्य के पत्रकार पुरुषोत्तम शर्मा को पितृशोक हो गया है। मंगलवार रात उनका स्वास्थ्य खराब हो गया था। ऐसे में उन्हें जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पत्रकार को पितृशोक होने पर कस्बे के लोगों ने शोक व्यक्त किया है।
लॉकडाउन के समय केंद्र सरकार की ओर से पास कराए गए तीन बिलों के विरोध में गुरुवार को किसान देशव्यापी चक्का जाम करेंगे। संगठन किसान मजदूर संगठन की राम बेटी, प्रकाश मोहन आदि ने बताया कि उनका संगठन भी किसानों के आंदोलन में सहयोग करेगा।
हरगांव पुलिस ने पाक्सो एक्ट के वांछित अभियुक्त को नहर पुलिया से गिरफ्तार किया है। उप निरीक्षक झारिया सिंह ने बताया कि अभियुक्त राजू काफी दिनों से फरार चल रहा था।
अटरिया थाने के शमशेरगंज में मंगलवार रात से गायब हरे राम यादव का शव गांव की आम की बाग में मिला। थाना प्रभारी निरीक्षक ब्रजेश कुमार राय ने बताया कि पंचनामा भरकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
पिसावा पुलिस ने कुतुबनगर चौकी पर वाहन चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान तेईस हजार रुपये वसूले गए। पिसावा थाना प्रभारी कुंवर बहादुर सिंह, कुतुबनगर चौकी प्रभारी अरविंद कुमार कटियार, सिपाही विवेकानंद, गुरजीत सिंह आदि मौजूद रहे।
थाना इलाके में जून में एक आम बेच रहे दुकानदार से टप्पेबाज ने थानेदार का करीबी बताकर आम सहित मोबाइल लेकर फरार हो गया था। पुलिस ने बुधवार को टप्पेबाज को धर दबोचा। उप निरीक्षक जितेंद्र कुमार सिंह ने बताया, संजय रावत ने ठगी की थी, उसे जेल भेजने की कार्रवाई की जा रही है।
आधुनिकता की चकाचौंध का असर हमारे सारे त्योहारों पर दिखता नजर आ रहा है। पुरानी परंपराओं को तो जैसे हम लोगों ने भुला ही दिया है। पहले लोग कपड़े खरीदकर टेलर से सिलवाते थे, तो आज रेडीमेड कपड़े लोगों की पहली पसंद बन गए हैं। लेकिन आधुनिकता के इस युग में हमें पुरानी परंपराएं नहीं भूलनी चाहिए। जहां आधुनिकता हमें उड़ने को पर देती है, वहीं परंपरा हमें जमीन से जोड़े रखती है। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
आप देखते रहिए eye India. लहरपुर तहसील के अधिवक्ताओं ने रजिस्ट्री कार्यालय के उपनिबंधक विनोद कुमार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया है। विरुद्ध जमकर नारेबाजी भी की है। मामले के तूल पकड़ने पर बार एसोसिएशन के वरिष्ठ अधिवक्ताओं ने बार सभागार में आगामी कार्रवाई की रूपरेखा तय की। बार एसोसिएशन के अध्यक्ष प्रमोद वाजपेयी ने बताया कि भ्रष्टाचार के विरुद्ध अधिवक्ताओं ने हमेशा संघर्ष किया है और करते रहेंगे। इस अवसर पर बार एसोसिएशन अध्यक्ष प्रमोद वाजपेयी, महामंत्री श्रवण जायसवाल, कन्हैयालाल तिवारी, देवेंद्र पांडे, दिनेश श्रीवास्तव, बालकृष्ण वर्मा, जवाहरलाल मिश्रा, मोहम्मद यूनुस खान, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, रमेश वाजपेयी, श्रीनिवास भार्गव, कमलेश वर्मा, जेड आर रहमानी, समीर पुरी, कृपा शंकर पांडे, हाजी साबिर अली, बूटा सिंह, जयशंकर शुक्ला, अतुल वर्मा सहित भारी संख्या में अधिवक्ता मौजूद थे।
लहरपुर नगर के मोहल्ला कटरा स्थल निवासी मोहम्मद कलीम पुत्र मोहम्मद उस्मान की पैशन प्रो मोटरसाइकिल घर के बाहर खड़ी थी, जिसे अज्ञात चोर चोरी कर ले गए। काफी प्रयास करने के बाद बाइक का कुछ पता नहीं चल सका, जिसकी तहरीर उन्होंने पुलिस को दे दी है। पुलिस जांच करने की बात कह रही है।
पुलिस अधीक्षक आरपी सिंह ने नगर क्षेत्र में भ्रमण कर त्योहारों के दृष्टिगत सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया तथा सर्व संबंधित को सघन चेकिंग एवं सतत निगरानी हेतु आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
पुलिस मुखिया आरपी सिंह ने कार्रवाई का डंडा चलाया है। इसी के चलते सीओ महमूदाबाद रविशंकर प्रसाद के नेतृत्व में गठित की गई टीम ने थाना लहरपुर के टांडा कला निवासी राम प्रकाश, थाना सकरन के गड़ोसा निवासी कलीम, कोतवाली बिस्वा के सांडा निवासी मोनू पटवा, थाना सदरपुर के टिकरा निवासी बीरेंद्र कुमार, थाना थानगांव के सुखेटा निवासी बाबा पाल, थाना रेउसा के मधवापुर निवासी पवन को गिरफ्तार किया है। इस दौरान एसपी आरपी सिंह ने बताया कि अभियुक्तों के पास से पंद्रह हजार की नकदी व चोरी किया गया माल बरामद किया गया है। गिरफ्तारी टीम में थाना प्रभारी सदर Umakant Deepak, SI Harbhajan Singh, SI Manish Singh, SI Ajay Rawat, head constable Rajit Ram, Bimlesh Dwivedi, constable Arunesh Pratap, Gyanendra Singh, Titu Kumar, Rahul Kumar, Anand Kumar, Sumit Sahay व सोहन पाल शामिल रहे।
थाना मानपुर इलाके के ददियापुर में छह वर्षीय शेखर मकान की छत से गिरकर घायल हो गया। परिजनों ने शेखर को खैराबाद के निजी अस्पताल में भर्ती कराया है। घटना की सूचना पाकर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है।
थाना रेउसा के गांव सोनावा में बीते दिनों आधी रात को घर में घुसकर महिला तारा सिंह को गोली मारने में पुलिस ने गांव के ही हरभजन को गिरफ्तार किया है। इस बाबत थाना प्रभारी पुष्पराज सिंह ने बताया कि अभियुक्त के पास से एक देसी तमंचा, बारह बोर, दो जिंदा कारतूस व खोखा बरामद हुआ है। गिरफ्तारी टीम में थाना प्रभारी के साथ SI Amit Kumar, head constable Shivendra Pandey, Dushyant Kumar, महिला नम्रता सिंह शामिल रहीं। यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए eye india.
हमें दीजिए इजाजत। शुभ रात्रि, शबा खैर। आज की खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar Sitapur. सह प्रायोजक JS institute of pharmacy, Para Sarai Dhondi Sitapur. Study well public school Sitapur, Maa Kamla Devi group of institutions Sitapur.